Hello friends, once again welcome back to my channel. तो आज हम सोफ़ा क्लीन करेंगे, दिवाली आ गई है नज़दीक बहुत ही, तो ये वीडियो मेरा थोड़ा सा लेट हो गया है, बट हम इस तरीके से अगर सोफ़ा क्लीन करेंगे ना तो हमारा कभी भी सोफ़ा गंदा होगा ही नहीं। तो इस ट्रिक को आप महीने में दो बार अप्लाई कीजिए और मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है ऐसा कि जो आपके पास ना हो। आप इजीली आप अपने सोफ़े को घर पर ही बिना dryclean के, बिना पैसे खर्च किए इसको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने अच्छे से अपना सारा सोफ़ा क्लीन कर दिया है। दिवाली में हस्बैंड को टाइम भी नहीं मिलते हैं, वो बाहर ऑफिस में इतने बिज़ी होते हैं कि घर का हमें सारा काम अकेले ही करना पड़ता है। तो इस तरह से सोफ़ा क्लीन करना, कर्टन्स वगैरह सारा हमें मैनेज करना पड़ता है। तो मैं ये ट्रिक आपको बताती हूँ। आपको सिर्फ पानी लेना है, थोड़ा सा गुनगुना पानी लीजिए और उसमें आप डालिए या तो एक शैम्पू की पाउच, कोई सा भी शैम्पू आप यूज़ कर सकते हो, और अगर शैम्पू नहीं हो तो आप इसमें हैंड वॉश भी डाल सकते हो। हैंड वॉश और शैम्पू इन दोनों में से किसी एक का यूज़ आप कर सकते हो। अगर हो सके तो आप इसमें थोड़ा सा विनेगर या नींबू ऐड कर लीजिए, जिससे क्या होगा कि जम्स होते हैं ना जो, वो सारे जम्स ख़त्म हो जाते हैं। तो मैं इस तरह से महीने में दो बार करती रहती हूँ, तो मेरा सोफ़ा ज़्यादा इतना गंदा नहीं होता है। तो जब भी मुझे टाइम मिलता है, जब भी मुझे नीचे से डीप क्लीनिंग करनी होती है सोफ़ा के नीचे से, तो मैं एक बार इस तरह से हाथ मार देती हूँ, तो मेरा सोफ़ा गंदा नहीं होता है। और इसको मैंने फ़ैन चला के ही रखा है, बस थोड़ी देर इसको फ़ैन में थोड़ी देर के लिए सुखाना है। और जब भी हम कपड़े को यूज़ करें ना, जब सफाई करने के लिए, उसको बिल्कुल अच्छे से हाथों से निचोड़ लेना है, उसके बाद ही हमें सफाई करना है सोफ़े की। और सारा कुछ इस तरह से साफ़ करके आप कुशन भी उससे साफ़ कर सकते हो, और बिल्कुल ड्राई रहता है वो, उसमें झाग झाग से होते हैं, सिर्फ उसी से बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो जाता है, बिल्कुल नए जैसा। तो ये ट्रिक आप अपना के देखिए ज़रूर। मैं तो इसी तरह से करती हूँ, मेरा सोफ़ा इतना गंदा नहीं दिखता है। अगर आपका लाइट कलर है तो थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा उसमें शैम्पू और उसकी मात्रा आप बढ़ा दें और थोड़ा सा उसको ज़्यादा रब करना पड़ेगा आपको, और इजीली आपका साफ़ हो जाएगा। ये मेरे बच्चों के टॉयज़ हर जगह मिलते हैं, कुशन के पीछे ही मिलेंगे ज़्यादातर, वो छुपाते रहते हैं। तो बहुत बच्चों के साथ तो ये बहुत ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हर बच्चे सब कुछ फैलाना करना सारा सोफ़ा पर ही करते हैं। तो मेरे बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा तंग करते हैं इस तरह से, तो मैं पर करती रहती हूँ। बच्चों को थोड़ा सा डांटना भी पड़ता है इन चीज़ों के लिए, क्योंकि उनको समझ नहीं होती है इन चीज़ों की। तो इस तरह से मैं करती रहती हूँ।
और बस इसका कवर लगा देंगे इसी तरह से। जब भी क्लीन करना है तभी सोफ़ा के हमें कवर चेंज करने होते हैं, तभी मैं इस तरह से कर देती हूँ। तो बहुत ही मुझे आसानी हो जाती है, क्योंकि सफाई तो हमें करनी होती है, तो नीचे से और ऊपर से सारी एक साथ ही सी सफाई हो जाती है। इस तरह से मैं ये सारा सेट कर दूँगी। और मैं आपको एक चीज़ और बताऊँगी कि लिविंग रूम में जब हम सारे दिन हमें लिविंग लिविंग रूम में ही रहना पड़ता है, तो क्यों ना हम उसको थोड़ा सा अच्छा सा डेकोरेट भी करके रखें, जिससे हमें खुद को ही अच्छा लगता है। हमें ये सोच के नहीं करना है कि कोई आएगा तो क्या बोलेगा, हमें सिर्फ ये सोच के करना है कि हम उसमें सारे दिन रहते हैं तो वो हमें कैसा लगेगा, और वो हमारी आँखों को अच्छा लगेगा तो हम सारे दिन हैप्पी भी रहेंगे। तो इस तरह से ये एक बुद्धा की तस्वीर और बुक्स, ये कुछ कुछ चीज़ें अपनी फ़ोटो फ्रेम्स वगैरह, कुछ फ्लावर्स पॉट इस तरह के रखें। कुछ कटिंग से लीव मनी प्लांट वगैरह पानी में भी आप लगा सकते हो, बहुत इजीली लग जाता है। तो पानी में आप काफ़ी प्लांट ऐसे हैं जो पानी में भी आप लगा सकते हो, इंडोर वाले आप लिविंग रूम में रख सकते हो आसानी से। देखिए आप कितना गंदा पानी निकला है सोफ़े का। और ये इस तरह का सेंटर टेबल पे भी एक इस तरह का एक आता है, तो इसको सेंटर में अच्छे से लगा के और उस पर कुछ भी रख दो तो वो भी बहुत सुंदर लगता है दिखने में। तो इस तरह का मैं क्रिस्टल लेके आई थी, बहुत ही अच्छे लगते हैं इस तरह के अट्रैक्टिव टाइप से, मतलब थोड़ा सा अच्छा सा लगता है मन को। तो इस तरह से दिवाली पे कुछ कुछ लेते रहना है तो अच्छा लगता है। कुछ दिवाली पे मैंने किचन के भी आइटम्स लिए थे, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो इस तरह से छोटा सा मेरा लिविंग रूम, इसका मैंने आज ब्लॉग बनाया था अपने लिविंग रूम का। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें। Thank you, thank you for watching, bye bye.